धार्मिक नगरी आयोध्या से एक ऐसा संफनी खेज मामला सामने आए जिसके बाद देश के सुरक्षा पर सबार खड़े होते हैं अयुध्या में आर्मी के प्रयोग में आने बाले ट्रक से चोरी चीपे मूर्तियों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेजवाने का काम किया जा रहा था पुलिस ने आर्मी के प्रयोग में आने बाले इस ट्रक को पकड़ लिया है साथी ट्रक ड्राइवर को और एक व्यापारी को गिरफतार किया है इससे पुलिस और आर्मी इंटेलिजिन्स के अधिकारी पूछताज कर रहे हैं ट्रक जबलपुर वीकल फैक्टरी से गुवाहाटे स्थेत रंगिया नारंग जारा था यहाँ पर इससे सेना को सुपूर्ट किया ज़ाना था लेकिन रास्ते में ही ट्रक ड्राइवर ने पैसा घमाने के लालच में इस ट्रक का दो रुप्यों किया तलाश लेने पर ट्रक में संगमर की मूर्थियां बरामद हुई है अब ड्राइवर ने बताए कि पैसा कमाने के लालच में ही उसने रास्ते में माल ट्रक में लोट किया था अब चुकि ट्रक सेना के लिए बना होता है इसलिए इसे कहीं भी आने जाने के लिए ज्वांच की ज़रत नहीं बढ़ती है ऐसे में इसी का नाजास फादा उठाने की कोशिश ये ड्राइवर करना चाहता था